किसी भी पर्सन को जब तक कोर्ट का ऑर्डर नहीं आ जाता तब तक उसे अपराधी नहीं माना जाता। मतलब जब तक कोर्ट उसके खिलाफ कोई डिसीजन नहीं सुनाता जिससे कि वो ये साबित हो पाए जो वो गुनहगार है, तब तक हम उसे अपराधी नहीं मान सकते। इसके बचाव में हमारे CrPC के अंदर Bail का प्रोविज़न दिया गया है, जमानत का प्रोविज़न दिया गया है, ताकि आप अपना बेगुनाह ही साबित कर पाओ। जब कभी भी पुलिस किसी भी पर्सन को गिरफ्तार करने के लिए आती है, चाहे वो Bailable offence में हो या Non-Bailabile Offence में हो, तो सबसे पहले वो यही सोचते हैं जो मेरा Bail कितना इमीडिएट हो पाए और वो Bail एप्लीकेशन जल्द से जल्द कोर्ट के अंदर फाइल करना चाहते हैं, जिससे कि जब तक कोर्ट का डिसीजन ना आए तब तक उन्हें जेल में नहीं रहना पड़े। CrPC के अंदर Bail के प्रोविज़न है जिसमें कि Bail के तरीकों को डिफाइन किया गया है, मतलब जमानत के भी डिफरेंट डिफरेंट तरीके होते हैं, उन्हें डिफाइन किया गया है। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको जमानत के सारे तरीकों को बताऊंगा जो आप कब और कैसे अपना जमानत करवा सकते हो और किस टाइम में आपको कौन से Bail के अकॉर्डिंग आपको एप्लीकेशन फाइल करना है जिससे कि आपका इमीडिएट जमानत हो पाए। सो हेलो दोस्तों, welcome to my channel Lex Koterie। मैं हूं आपका Adv. Kailash आज के नए लीगल ज्ञान में। जनरली चार तरह के Bail के प्रोविजन हैं। फर्स्ट है आपका Regular Bail, सेकंड है आपका Default Bail, थर्ड आपका Anticipatory Bail एंड फोर्थ है आपका Interim Bail. जिसमें कि पहले ये तीन Bail जो हैं वो आपका CrPC के अंदर डिफाइन किया गया है, लेकिन फोर्थ Bail को CrPC में डिफाइन नहीं किया गया है। तो आज इन चारों बेल्स के प्रोविजन को हम डिटेल में समझेंगे, आप वीडियो को लास्ट तक देखना और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करना। तो फर्स्ट है हमारा Regular Bail, जिसे कि डिफाइन किया गया है CrPC के Section 437 और 439 के अंदर। बात यह है जो Regular Bail आप कब अप्लाई कर सकते हो, तो जब भी कभी पुलिस किसी भी पर्सन को गिरफ्तार करती है तो विद इन 24 आवर उन्हें मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। Arrest से रिलेटेड जितने भी प्रोविजन है मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन कर रखा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां जाकर के भी उसे देख सकते हो। जब यहाँ पे पुलिस 24 आवर में मजिस्ट्रेट के सामने पेश करेंगे उसके बाद आप कभी भी Regular Bail लगा सकते हो। तो अगर आप मजिस्ट्रेट के सामने अपना Regular Bail का एप्लीकेशन लगाते हो तो एज पर Section 437 of CrPC आप वहां पे मजिस्ट्रेट के सामने अपना Regular Bail का एप्लीकेशन लगा सकते हो। लेकिन अगर आप वहां एप्लीकेशन नहीं लगाते हो, अगर ये चीज़ आप सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट में लगाते हो तो वहां आप 439 एज पर Section 439 of CrPC आप हाई कोर्ट या सेशन कोर्ट के अंदर अपना Regular Bail का एप्लीकेशन लगा सकते हो। ये Bail नॉर्मली courtcase के ट्रायल चलने तक होता है। दूसरा जो हमारा है वो है Default Bail, जिसे कि CrPC की Section 167 के अंदर डिफाइन किया गया है। जब भी कभी कोई एफआईआर होता है, कोई केस फाइल होता है, तो उसमें पुलिस वालों को एक चार्जशीट सबमिट करना होता है कोर्ट के अंदर। अगर वो चार्जशीट सबमिट करने में ज़्यादा टाइम ले लेते हैं तो उस केस के अंदर Default Bail का प्रोविज़न आ जाता है। पुलिस किसी भी केस में एफआईआर होने के बाद जो चार्जशीट प्रिपेयर करके कोर्ट के अंदर सबमिट करेंगी उसका कोई टाइम लिमिट का प्रोविजन नहीं दिया गया है। लेकिन एज पर Section 167 में कुछ प्रोविजन है जो कि उन्हें बाउंड करता है, जो अगर उन्होंने उस टाइम पीरियड के अंदर अगर सबमिट नहीं किया तो सामने वाला जो पर्सन जिन्हें उन्होंने अरेस्ट किया है उसे Bail मिल जाएगा। इसमें जो टाइम पीरियड बताया गया है वो सज़ा के प्रावधान के अकॉर्डिंग बताया गया है। मतलब कि किसी भी केस के अंदर अगर 10 साल से ज़्यादा का सज़ा का प्रावधान है, उस केस में अगर विद इन अ 90 डेज पुलिस वाले चार्जशीट सबमिट नहीं करते हैं कोर्ट के अंदर, तो सामने वाला पर्सन जिसे उन्होंने गिरफ्तार किया है उसके पास Bail पे छूटने का मौका मिल जाएगा और उनके पास ये अधिकार होगा जो वो Default Bail ले सकते हैं। इसी में दूसरा कंडीशन है जो अगर किसी केस के अंदर 10 साल से कम का सजा का प्रावधान है और उस केस में अगर पुलिस वाले विद इन अ 60 डेज जो भी चार्जशीट है वो सबमिट नहीं करते हैं कोर्ट के अंदर, ऐसे केसेस में जो भी पर्सन जिसे उन्होंने अरेस्ट किया है उनके पास अधिकार है जो वो Default Bail के अकॉर्डिंग अपना Bail ग्रांट करवा सकते हैं और Bail लेकर के वो छूट सकते हैं। बहुत सारे लोगों का कंफ्यूजन होता है जो क्या 60 और 90 डेज के बाद उन्हें अपने आप जमानत मिल जाएगा? बिल्कुल नहीं, उन्हें उस टाइम भी एप्लीकेशन तो रेज करना ही पड़ेगा अपने जमानत के लिए। अब हमारा थर्ड Bail का जो प्रोविजन है, थर्ड टाइप जो है वो है हमारा Anticipatory Bail. इसका मैं अगर हिंदी में अनुवादन करूँ तो इसका मतलब होता है अग्रिम जमानत। मतलब कोई किसी भी पर्सन ने आपके नाम से एफआईआर किया और आपको शंका है जो पुलिस वाले आपको अरेस्ट करेंगे, उस केस के अंदर आप Anticipatory Bail के अकॉर्डिंग अपना पहले से ही जमानत करा सकते हो। लेकिन अगर आप Anticipatory Bail के लिए कोर्ट में एप्लीकेशन दायर कर रहे हो तो कोर्ट आपको कुछ बातें पूछ सकती है और वहां आपको साबित भी करना होगा। तो क्या साबित करना होगा कि जो भी अपराध हुआ है उस अपराध के अंदर आपकी कोई भूमिका नहीं है, मतलब आप उसमें इन्वॉल्व नहीं हो, आपको झूठा फंसाया गया है, ये आपको साबित करना पड़ेगा। या फिर आपको अपना हेल्थ इश्यू दिखाना पड़ेगा जिससे कि आपको Anticipatory Bail के अंदर Bail ग्रांट हो पाए। तो ये एप्लीकेशन आप कहाँ लगाओगे? तो जब भी कभी आपको ऐसा आशंका हो जो कोई पुलिस वाला आपको गिरफ्तार करने आ रहा है, तो आप इस एप्लीकेशन को, इस Anticipatory Bail एप्लीकेशन को हाई कोर्ट या सेशन कोर्ट के अंदर लगा सकते हो और वहां से आप ये अपने लिए ग्रांट कर सकते हो। Anticipatory Bail को CrPC के Section 438 के अंदर डिफाइन किया गया है। साल 2018 से पहले आप किसी भी केस के अंदर अपने लिए Anticipatory Bail एप्लीकेशन फाइल कर सकते थे, लेकिन 2018 के बाद कुछ अमेंडमेंट हुआ जिसमें कि उन्होंने ये मेंशन किया जो कुछ केसेस, कुछ अपराध जो कि गंभीर हैं, उन अपराधों को इसमें से अलग किया गया। उन अपराध के अंदर आप Anticipatory Bail एप्लीकेशन फाइल नहीं कर सकते हो। अब हमारा जो फोर्थ टाइप है और लास्ट है हमारा Interim Bail, इसे CrPC के अंदर डिफाइन भी नहीं किया है, मतलब कोई भी सेक्शन नहीं है जिसके अंदर Interim Bail को डिफाइन किया गया है। Interim Bail के अंदर कोर्ट डिसाइड करता है जो सामने वाला पर्सन जो कि अक्यूज्ड है या जिसे गिरफ्तार किया गया है उसे Bail मिलना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए, कितने टाइम पीरियड के लिए मिलना चाहिए। वो कुछ कंडीशंस होते हैं। जो मान लीजिए Regular Bail के लिए एप्लीकेशन उन्होंने फाइल किया या किसी भी Bail के लिए उन्होंने एप्लीकेशन फाइल किया लेकिन वहां पे हियरिंग नहीं हो पाया, उस केस में या पर्सन साबित नहीं कर पाए जो उन्हें Anticipatory Bail क्यों दिया जाए, वो अपने आप को बेगुनाह नहीं साबित कर पाए, या कोई भी कंडीशन हो, अगर ऐसे केसेस में होता है तो इन सारे सिचुएशन को देखते हुए जो पर्सन है वो अपने लिए Interim Bail का एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं, जिसमें कि वो कुछ टाइम कोर्ट से मांग सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं, और जहां कोर्ट सारी चीज़ों को देखते हुए कुछ टाइम पीरियड के लिए उन्हें बेल ग्रांट कर देता है, लेकिन कुछ कंडीशंस भी रखता है, उन कंडीशन को फॉलो करते हुए उन्हें बेल दिया जाता है। तो ये थे कुछ बेल से रिलेटेड लीगल प्रोविजन। मैंने बेल के ऊपर पहले भी एक वीडियो बना रखा है, अगर आपको बेल को डिटेल में समझना है तो उस वीडियो को भी आपको देखना बहुत ज़रूरी है। मैं आई बटन में उसका लिंक दे देता हूं, आप उस वीडियो को जाकर के ज़रूर देख। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करना, कुछ पूछना हो तो कमेंट भी करना, और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि इन्हीं तरह के वीडियो जितने भी होंगे आगे आने वाले टाइम में जो मैं बनाता हूं आपके लिए, वो सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।